एक बार राजा कृष्णदेव राय महल में अपनी रानी के पास विराजमान थे। tenali raam की बात चली तो बोले।
सचमुच हमारे दरबार में उस जैसा चतुर कोई और नहीं है, इसलिए अभी तक कोई उसे हरा नहीं पाया है।
कल tenali raam को भोजन के लिए महल में आमंत्रित करें, मैं उसे ज़रूर हरा दूँगी।
ठीक है ठीक है।
अगले दिन रानी ने अपने अपने हाथों से स्वादिष्ट पकवान बनाए। राजा के साथ बैठा tenali raam उन पकवानों की जी भर के प्रशंसा करता हुआ खाता जा रहा था। tenali raam मुस्कराकर बोला।
सचमुच आज जैसे खाने का आनंद तो मुझे कभी नहीं आया।
tenali raam एक बात बताओ, राजा बड़े हैं या मैं?
अब तो tenali raam चकराया। अचानक tenali raam को जाने क्या सूझा, उसने दोनों हाथ जोड़कर पहले धरती को प्रणाम किया, फिर एकाएक जमीन पर गिर पड़ा। रानी घबराकर बोली, अरे अरे।
अरे अरे ये क्या कर रहे हो tenali raam?
tenali raam उठकर खड़ा हुआ और बोला, महारानी जी।
जी, आप तो मेरे लिए धरती हैं और राजा आसमान। दोनों में से किसे छोटा किसे बड़ा कहूँ, कुछ समझ नहीं आ रहा। वैसे आज महारानी के हाथों का बना भोजन इतना स्वादिष्ट था कि उन्हीं को बड़ा कहना होगा, इसलिए मैं धरती को ही दंडवत प्रणाम कर रहा था।
सुनकर राजा और रानी दोनों की हंसी छूट गई। रानी बोली, सचमुच तुम चतुर हो tenali raam, मुझे जिता दिया, पर हारकर भी खुद जीत गए। इस पर महारानी और राजा कृष्णदेव राय के साथ tenali raam भी खिलखिलाकर हंस दिए।